नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Ravi Study GK पर। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए Monthly Current Affairs में October 2024 के टॉप 151 क्वेश्चन इस वीडियो में लेकर आया हूं। मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सेलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहने वाला है। फ्रेंड्स, जितने भी मैंने आपके लिए ये 151 एमसीक्यू लिए हैं, इसके एक एक क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, तो पूरा वीडियो आपने ज़रूर देखना है। और इसी के साथ मैं आपको बताना चाहता हूँ फ्रेंड्स, हमारी ना बेस्ट क्वालिटी की जो 400 एमसीक्यू वाली October 2024 की जो मंथली ई बुक है वो भी आ चुकी है। आपको वेबसाइट से या फिर हमारा जो मोबाइल एप्लीकेशन है रवि स्टडी ऐप, वहाँ से मिल जाता है। बाकी आपको लास्ट में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मैं देने वाला हूँ, ठीक है। और उससे पहले बता दूँ कि daily current affairs पढ़ने के लिए current affairs by Ravi YouTube channel को आप सब्सक्राइब कर सकते हो। तो चलिए हम स्टार्ट कर लेते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। हमारा पहला क्वेश्चन है, नौवां आईसीसी महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 का खिताब किसने जीता है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी न्यूजीलैंड। न्यूजीलैंड की टीम ने नौवां आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 का खिताब अपने नाम कर लिया है। डिटेल में समझते हैं। 20 October 2024 को न्यूजीलैंड ने दुबई के दुबई इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम में दक्षिण अफ्रीका को 32 रनों से हराकर अपना पहला महिला टी ट्वेंटी विश्व कप खिताब जीता। यह टूर्नामेंट मूल रूप से बांग्लादेश में होना था, लेकिन सुरक्षा चिंताओं के कारण इसे यूएई में यानी कि संयुक्त अरब अमीरात में स्थानांतरित कर दिया गया। देखो फ्रेंड्स, यहाँ से आपको ये पता लगा कि जो विजेता टीम है वो है न्यूजीलैंड, ठीक है। एग्जाम में आपसे डायरेक्टली पूछा जाएगा। इसी के साथ उपविजेता भी आपको पता होना चाहिए। उपविजेता यानी कि रनर अप टीम कौन सी है, दक्षिण अफ्रीका है। और इसका आयोजन कहाँ पर हुआ, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि पहले ना इसका आयोजन बांग्लादेश में होना था, लेकिन अब हुआ है यूएई देश में। डिटेल में समझते हैं। आयोजन स्थल 3 से 20 October संयुक्त अरब अमीरात में नौवां संस्करण इसका खेला गया है। विजेता रही है न्यूजीलैंड की टीम, पहला खिताब था इनका। उपविजेता टीम दक्षिण Africa. Player of the series और प्लेयर ऑफ द मैच का खिताब मिला अमेलिया केर को, जो कि न्यूजीलैंड की हैं। सर्वाधिक रन बनाया लॉरा वोल्वार्ड्ट ने 223 रन दक्षिण अफ्रीका की हैं। सर्वाधिक विकेट लिया अमेलिया केर ने 15 विकेट। पहला संस्करण 2009 में खेला गया था, विजेता इंग्लैंड थी और सबसे सफल टीम है इसमें ऑस्ट्रेलिया। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। लुवोंग कुओंग को किस देश का राष्ट्रपति नियुक्त किया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी वियतनाम। वियतनाम के राष्ट्रपति बने हैं लुवोंग कुओंग। ये आप इनकी फ़ोटो देखिए। डिटेल में समझते हैं। लुवोंग कुओंग वियतनाम के नए राष्ट्रपति चुने गए हैं। वियतनाम की राजधानी एग्जाम में बार बार पूछी जाती है, हनोई इसकी राजधानी है। मुद्रा क्या है? वियतनामी डोंग। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, इंडोनेशिया के आठवें राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी प्रबोवो सुबियांतो इंडोनेशिया के आठवें राष्ट्रपति बने हैं। ये आप इनकी फ़ोटो देखिए। बात यहाँ पे इंडोनेशिया की हुई है। राजधानी पहले थी जकार्ता, अब नहीं हो गई है नुसंतारा। मुद्रा है इंडोनेशियाई रुपया। राष्ट्रपति प्रबोवो सुबियांतो नए बन गए हैं।
बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। केंद्र सरकार ने राष्ट्रीय महिला आयोग यानी कि एनसीडब्ल्यू का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए विजया किशोर रहाटकर। आपको बताना चाहता हूँ राष्ट्रीय महिला आयोग यानी कि नेशनल कमीशन फॉर वुमेन, इसकी नई चेयरमैन बन गई हैं विजया किशोर रहाटकर। ये आप इनकी फ़ोटो देखिए। भारत सरकार ने 19 अक्टूबर को विजया किशोर रहाटकर को राष्ट्रीय महिला आयोग यानी कि एनसीडब्ल्यू का नया अध्यक्ष चुना है। वह आयोग की नौवीं अध्यक्ष होंगी। अगला क्वेश्चन है, अक्टूबर 2024 में 344 रनों के साथ किस टीम ने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल का सबसे बड़ा स्कोर बनाया है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके लिए। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी जिम्बाब्वे। जिम्बाब्वे की टीम ने 344 रनों के साथ सबसे बड़ा स्कोर बनाया है किसमें? टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में। डिटेल में समझते हैं, जिम्बाब्वे की राष्ट्रीय क्रिकेट टीम ने गाम्बिया के खिलाफ इतिहास रचते हुए 344 रन यानी कि 344 रन चार विकेट पर बनाकर टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट का सबसे बड़ा स्कोर बना दिया है। गाम्बिया के खिलाफ खेले गए इस मैच में सिकंदर रजा ने विस्फोटक बल्लेबाजी करते हुए नाबाद 133 रन बनाए हैं। इससे पहले जिम्बाब्वे का सबसे बड़ा टी ट्वेंटी इंटरनेशनल का स्कोर था 286। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर के पहले मुख्यमंत्री कौन बने हैं? तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन ए उमर अब्दुल्ला केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर के पहले मुख्यमंत्री बने हैं। नेशनल कॉन्फ्रेंस यानी कि एनसी के उपाध्यक्ष उमर अब्दुल्ला ने 16 अक्टूबर 2024 को श्रीनगर में एक शपथ ग्रहण समारोह के दौरान जम्मू कश्मीर के नए मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली है। उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने उन्हें मंत्रिपरिषद के शपथ दिलाई है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नासा ने किस ग्रह के चंद्रमा यूरोपा पर जीवन की खोज के लिए यूरोपा क्लिपर को लॉन्च किया है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन बी जुपिटर यानी कि बृहस्पति ग्रह के ऊपर यूरोपा क्लिपर को लॉन्च किया गया है यूएसए की स्पेस एजेंसी नासा के द्वारा। नासा ने बृहस्पति के चंद्रमा पर जीवन की खोज के लिए यूरोपा क्लिपर लॉन्च किया है। इसे नासा के कैनेडी स्पेस सेंटर से स्पेसएक्स फॉल्कन हैवी रॉकेट से लॉन्च किया गया है। नासा के अंतरिक्ष यान को बृहस्पति के यूरोपा चंद्रमा की बर्फीली सतह और उसके नीचे मौजूद उपसतह महासागर का अध्ययन करने के लिए डिज़ाइन किया गया है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। विश्व खाद्य दिवस 2024 कब मनाया गया यानी कि वर्ल्ड फूड डे 2024 कब मनाया गया? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन सी 16 अक्टूबर को। थीम देख लीजिए, बेहतर जीवन और बेहतर भविष्य के लिए खाद्य पदार्थों का अधिकार, इंग्लिश में right to food for a better life and a better future.
बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चंद्रयान थ्री की उल्लेखनीय उपलब्धि के लिए आईएएफ विश्व अंतरिक्ष पुरस्कार 2024 किसे प्रदान किया गया है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन डी एस सोमनाथ। आप सभी को पता है एस सोमनाथ कौन है, प्रेजेंट में इसरो के चेयरमैन है। ठीक है, इसरो के चेयरमैन हैं, इनको मिला है विश्व अंतरिक्ष पुरस्कार 2024। या बोल सकते हो अगर आपको नाम ना दे जाए दिया जाए, अगर आपको ऑप्शन में चंद्रयान थ्री मिल जाए तो चंद्रयान थ्री मिशन को मिला है विश्व अंतरिक्ष पुरस्कार 2024। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। महाराष्ट्र स्टेट स्किल यूनिवर्सिटी का नाम बदलकर किसके नाम पर रखा गया है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी रतन टाटा जी के नाम पर महाराष्ट्र स्टेट स्किल यूनिवर्सिटी का नाम हो गया है। अगला क्वेश्चन है, सितंबर 2024 के लिए ICC player of the month किसे चुना गया है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए कामिंडू मेंडिस और टैमी ब्यूमोंट, इन दो खिलाड़ियों को मिला है। अब मैं आपको बता देता हूँ इसमें पुरुष खिलाड़ी कौन है, महिला खिलाड़ी कौन है। आईसीसी पुरुष प्लेयर ऑफ द मंथ का खिताब मिला श्रीलंका के कामिंडू मेंडिस को, ये आप इनकी फ़ोटो देखिए। और आईसीसी महिला प्लेयर ऑफ द मंथ का खिताब मिला इंग्लैंड की टैमी ब्यूमोंट को, ये आप इनकी फ़ोटो देखिए। आईसीसी विश्व में जो क्रिकेट का खेल रेगुलेट होता है उसे रेगुलेट करने वाली संस्था है। इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल इसका फुल फॉर्म होता है। 1909 में इसकी स्थापना हुई थी। मुख्यालय कहाँ पर है? यूएई के दुबई में। और नए अध्यक्ष बन गए हैं भारत के जय शाह। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारतीय साइबर अपराध समन्वय केंद्र का राष्ट्रीय ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन बी रश्मिका मंदाना को। रश्मिका मंदाना को भारतीय साइबर अपराध समन्वय केंद्र का राष्ट्रीय ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। और फ्रेंड्स रश्मिका मंदाना भारतीय अभिनेत्री हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। किस देश में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को राजनीति विज्ञान में मानद डॉक्टरेट की उपाधि से सम्मानित किया गया है? तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन बी अल्जीरिया। अल्जीरिया देश में हमारे देश की आदिवासी महिला राष्ट्रपति जिनका नाम है द्रौपदी मुर्मू जी, इनको राजनीति विज्ञान में मानद डॉक्टरेट की उपाधि से सम्मानित किया गया है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। केंद्रीय पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय ने केरल के किस जिले में एक्स बैंड रडार स्थापित किया है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन ए वायनाड। आपको बताना चाहता हूँ केंद्रीय पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय ने एक्स बैंड रडार स्थापित किया है किस राज्य में? केरल राज्य में। केरल राज्य का शहर है वायनाड। अगला क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिए। भारत के इक्यावनवें नंबर के मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? या बोल सकते हो fifty first chief justice of India कौन बने हैं? तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन बी संजीव खन्ना। न्यायमूर्ति संजीव खन्ना जो हैं भारत के इक्यावनवें मुख्य न्यायाधीश बने हैं। ये आप इनकी फ़ोटो देखिए, डिटेल में समझते हैं इस क्वेश्चन को। न्यायमूर्ति संजीव खन्ना भारत के इक्यावनवें मुख्य न्यायाधीश बने। संजीव खन्ना छः महीने का कार्यकाल पूरा करेंगे जो तेरह मई 2025 को समाप्त होगा। उसके बाद उनकी सेवानिवृत्ति होगी। मतलब ये, ये जो संजीव खन्ना है ना, ये छः महीने के लिए मुख्य न्यायाधीश बन रहे हैं हमारे प्यारे भारत की।
न्यायमूर्ति संजीव खन्ना डी वाई चंद्रचूड़ का स्थान लेंगे, जो दो साल का कार्यकाल पूरा करने के बाद 8 नवंबर 2024 को सेवानिवृत्त होंगे। सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना 26 जनवरी 1950 को हुई थी। मुख्यालय नई दिल्ली में है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। फेमिना मिस इंडिया 2024 का खिताब किसने जीता है? तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन ए निकिता पोरवाल ने फेमिना मिस इंडिया 2024 का खिताब अपने नाम कर लिया है। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा के फिर से मुख्यमंत्री कौन बने हैं? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन डी नायब सिंह सैनी हरियाणा के मुख्यमंत्री के रूप में इन्होंने फिर से शपथ ली है। वरिष्ठ भाजपा नेता नायब सिंह सैनी ने 17 अक्टूबर को लगातार दूसरी बार हरियाणा के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली है। हरियाणा के राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय ने नायब सिंह सैनी को पद और गोपनीयता की शपथ दिलाई है। हरियाणा की राजधानी चंडीगढ़ है। यहाँ के मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी हैं, राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय हैं। अगला क्वेश्चन है, अक्टूबर 2024 में भारत का कौन सा राष्ट्रीय उद्यान भारत का दूसरा तितली विविधता केंद्र बन गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन ए काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान जो है ये बताना चाहता हूँ आपका, बताना चाहता हूँ भारत का दूसरा तितली विविधता केंद्र बन गया है। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान भारत का दूसरा तितली विविधता केंद्र बन गया है। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान में 446 से अधिक तितली प्रजातियां पाई गई हैं। अरुणाचल प्रदेश के नामदफा राष्ट्रीय उद्यान के बाद यह भारत का दूसरा तितली विविधता केंद्र बन गया है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। मेरा हो चोंगमा फेस्टिवल 2024 कहाँ मनाया गया है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन ए मणिपुर के इम्फाल में। ये आपने ध्यान रखना है, यहाँ पर मेरा हो चोंगमा फेस्टिवल 2024 मनाया गया। अगला क्वेश्चन है, अक्टूबर 2024 में लामलाई महोत्सव का आयोजन किस राज्य में किया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी मणिपुर में लामलाई महोत्सव का आयोजन किया गया है। अगला क्वेश्चन है, अक्टूबर 2024 में गुजरात और केंद्र शासित प्रदेश दमन और दीव के तट पर तटीय सुरक्षा अभ्यास सागर कवच का आयोजन किसके द्वारा किया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए भारतीय तटरक्षक बल के द्वारा सागर कवच का आयोजन किया गया है। अगला क्वेश्चन, अक्टूबर 2024 में वैश्विक मानवीय नेतृत्व के लिए 2024 के मानवतावादी पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा option B Mohan ji. Next है हमारा क्वेश्चन, भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण यानी कि जिसे कि हम ए ए आई भी बोलते हैं, एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया भी बोलते हैं, कि नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन डी विपिन कुमार भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण के नए अध्यक्ष बने हैं। भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण यानी कि एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया की स्थापना 1 अप्रैल 1995 को हुई थी। इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में।
अगला क्वेश्चन, आयुर्वेद दिवस 2024 कब मनाया गया है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन बी, 29 अक्टूबर को आयुर्वेद दिवस के रूप में मनाया गया। इसकी थीम आप देख लीजिए, वैश्विक स्वास्थ्य के लिए आयुर्वेद नवाचार, इंग्लिश में Ayurveda innovation for global health. अगला क्वेश्चन है, किस अभिनेता को हैदराबाद में प्रतिष्ठित अक्कीनेनी नागेश्वर राव राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए, चिरंजीवी को। और फ्रेंड्स आपको बताना चाहता हूँ, ये हमारी ई बुक्स हैं, ठीक है, जैसे कि आप हमारी वेबसाइट जिसका नाम है W W W dot Ravi books P D F dot com, ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ है W W W dot Ravi books P D F dot com, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। यहाँ पे आपको हर सब्जेक्ट की बुक्स मिल जाती हैं। Current affairs की जो जनवरी से लेकर अक्टूबर तक की ई बुक है मास्टर, वो भी आ चुकी है। और mobile application Ravi study app के नाम से, अगर आपने पुराना ऐप इंस्टॉल किया हुआ है उसको रिमूव करके नया वाला ऐप आपने इंस्टॉल करना है। और साथ में आपको बताना चाहता हूँ कि मैंने ना तीन हज़ार एम सी क्यू की जो 2024 के जो टॉप एम सी क्यूज़ हैं इसकी एक वीडियो सीरीज़ बनाई है, ठीक है, ये भी आपको मोबाइल एप्लीकेशन पे मिल जाएगा, इसे आप अवेल कर सकते हो, बेस्ट रहेगा आपके हर एग्जाम के लिए, ठीक है फ्रेंड्स। और साथ में ही आपको यहाँ पे daily current affairs का फ्री पीडीएफ भी मिल जाता है। तो रवि स्टडी ऐप को आप अभी इंस्टॉल कर लीजिए अपने फ़ोन में। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। किस राज्य ने सत्रहवें भारतीय भारत शहरी गतिशीलता 2024 में सबसे टिकाऊ परिवहन प्रणाली का पुरस्कार जीता है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए, केरल के कोच्चि शहर ने सत्रहवें भारत शहरी गतिशीलता यानी कि यू एम आई 2024 में सबसे टिकाऊ परिवहन प्रणाली का पुरस्कार जीता। देखिए फ्रेंड्स, आपको पूरी लिस्ट में आपको बता देता हूँ। सबसे टिकाऊ परिवहन प्रणाली का जो पुरस्कार मिला है वो कोची को मिला। और फ्रेंड्स इसी के साथ आपको बताना चाहता हूँ, सर्वोत्तम सार्वजनिक परिवहन प्रणाली वाला जो पुरस्कार है भुवनेश्वर को मिला। सर्वश्रेष्ठ गैर मोटर चालित परिवहन प्रणाली वाला शहर श्रीनगर। सर्वोत्तम सुरक्षा प्रणाली और रिकॉर्ड वाला शहर गांधीनगर। सर्वश्रेष्ठ बुद्धिमान परिवहन प्रणाली वाला शहर सूरत है। सबसे नवीन वित्त पोषण तंत्र वाला शहर जम्मू। परिवहन में सार्वजनिक भागीदारी का सर्वश्रेष्ठ रिकॉर्ड वाला शहर बेंगलुरु है। सर्वश्रेष्ठ मल्टी मॉडल एकीकरण के साथ मेट्रो रेल बेंगलुरु बेंगलुरु और सर्वोत्तम यात्री सेवा और संतुष्टि वाला metro rail Mumbai metro rail बना है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। एयरटेल के नए प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी कि M D and C O कौन बने हैं एयरटेल के? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी, शाश्वत शर्मा। ये बन गए हैं एयरटेल के नए M D and C O. अगला क्वेश्चन, बैलन डी और पुरस्कार 2024 में सर्वश्रेष्ठ पुरुष और महिला फुटबॉलर का खिताब किसने जीता है? तो राइट आंसर हो जाता है option D, A and B दोनों। रॉड्रिगो हर्नांडेज पुरुषों में इनको मिला है बैलन डी और पुरस्कार, और एताना बॉनमाती इनको महिला कैटेगरी में मिला है बैलन डी और पुरस्कार 2024। मैं आपको पूरी लिस्ट बता देता हूँ, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। पुरुष बैलन डी और मिला रॉड्रिगो, ठीक है, यहाँ पे आप देख लीजिए, ठीक है, रॉड्रिगो हर्नांडेज को मिला है। मैनचेस्टर सिटी की तरफ से खेलते हैं, स्पेन देश के हैं। महिला बैलन डियोर मिला एताना बोनमाती को, कोपा ट्रॉफी मिला लामिन यामल को, याशीन ट्रॉफी मिला एमिलियानो मार्टिनेज को, वर्ष का सर्वश्रेष्ठ पुरुष कोच का खिताब मिला कार्लो एसे एंसेलोटी को, वर्ष का सर्वश्रेष्ठ महिला कोच का खिताब मिला एमा हेज को, सर्वश्रेष्ठ पुरुष क्लब रियल मैड्रिड काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में पूछा जाता है। सर्वश्रेष्ठ महिला क्लब खिताब मिला एफसी बार्सिलोना को। ये सभी की सभी लिस्ट आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इस एग्जाम में इसमें से एक क्वेश्चन ज़रूर आएगा। और ये जो पुरुषों वाला है ना, रॉड्रिगो हर्नांडेज को मिला है और महिला में एताना बोनमाती को मिला है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। किस राज्य के थानो गांव में देश के पहले लेखक गांव का लोका-, लोकार्पण किया गया है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन बी उत्तराखंड। उत्तराखंड राज्य का जो थानो गांव है, यहाँ पे भारत का जो पहला लेखक गांव है ना, इसका उद्घाटन किया गया है। देहरादून के निकट सुरम्य हिमालय क्षेत्र में स्थित थानो गांव में देश में के अपनी तरह के पहले लेखक गांव का लोकार्पण किया गया है। इस गांव का लोकार्पण पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद, उत्तराखंड के राज्यपाल लेफ्टिनेंट जनरल गुरमीत सिंह और मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने संयुक्त रूप से किया है। इस गांव की अवधारणा से लेकर उसका विकास उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने किया है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। प्रजाति अस्तित्व आयोग यानी कि एसएससी द्वारा संरक्षण नेतृत्व के लिए हैरी मैसेल पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन बी विभव कुमार तालुकदार। ये नाम आपको ध्यान रखना है, इनको प्रजाति अस्तित्व आयोग द्वारा संरक्षण नेतृत्व के लिए हैरी मैसेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। अगला क्वेश्चन, मलेशिया में खेले गए बारहवें सुल्तान जोहर कप हॉकी टूर्नामेंट में कौन सा देश टॉप पर रहा है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी ग्रेट ब्रिटेन जो है ये नंबर वन पे रहा है मेडल टैली में। सुल्तान जौहर कप का आयोजन 19 से 26 अक्टूबर 2024 को मलेशिया के जोहर बाहरू में किया गया था। बारहवां संस्करण इसका आयोजित हुआ। और आपको बताना चाहता हूँ, भारतीय जूनियर पुरुष हॉकी टीम ने इस टूर्नामेंट में ब्रॉन्ज मेडल जीता है, मतलब कि थर्ड नंबर पे रही है। टूर्नामेंट की जो विजेता है वो है ग्रेट ब्रिटेन, ठीक है, गोल्ड जीता है इन्होंने, नंबर एक पे रही है। वो विजेता मतलब नंबर टू पे ऑस्ट्रेलिया रही है और नंबर तीन पे हमारा प्यारा भारत रहा है। एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारतीय तटरक्षक बल ने किसके द्वारा निर्मित दो फास्ट पेट्रोल वेसल जहाज जिसका नाम है अदम्य और अक्षर लॉन्च किए हैं? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का option A Goa shipyard limited ने, ये आपने ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और स्पेन के प्रधानमंत्री पेड्रो सांचेज ने सैन्य विमान बनाने वाले भारत के पहले निजी केंद्र का उद्घाटन कहाँ किया है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी गुजरात के वडोदरा में। ये आपको ध्यान रखना है, गुजरात के वडोदरा में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने बताना चाहता हूँ। और स्पेन के प्रधानमंत्री पेड्रो सांचेज ने सैन्य विमान बनाने वाले भारत के पहले निजी केंद्र का उद्घाटन करा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और स्पेन के प्रधानमंत्री पेड्रो सांचेज ने सैन्य विमान बनाने वाले भारत के पहले निजी केंद्र का उद्घाटन गुजरात के वडोदरा शहर में किया है। इस फैक्ट्री में सी टू नाइन्टी फाइव विमान का निर्माण होगा, जो भारतीय वायुसेना के बेड़े को मजबूती प्रदान करेगा। टाटा एयरबेस भारत में पहला ऐसा निजी केंद्र होगा जहां सैन्य विमानों के कलपुर्जों का जोड़कर विमानों को अंतिम रूप देने का काम किया जाएगा। नेक्स्ट है हमारा question, Asian arm wrestling cup 2024 की पदक तालिका में शीर्ष पर कौन सा देश रहा है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन बी कजाकिस्तान। ये आपने ध्यान रखना है, कजाकिस्तान जो है एशियन आर्म रेसलिंग कप 2024 की पदक तालिका में शीर्ष पर रहा है। एशियाई आर्म रेसलिंग कप का आयोजन मुंबई महाराष्ट्र में 19 से 26 अक्टूबर को किया गया है। एशियाई आर्म रेसलिंग कप 2024 में कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान समेत 15 देशों के लगभग 500 खिलाड़ियों ने भाग लिया है। विजेता इसमें कजाकिस्तान रही है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। वो विजेता इसमें भारत रही है, तीसरे स्थान पे जॉर्डन। तो अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए बताओ एशियन आर्म रेसलिंग कप 2024 की पदक तालिका में नंबर वन पे कौन है, तो कजाकिस्तान होगा। पूछा जाए कि भारत का स्थान कौन सा है, तो भारत सेकंड नंबर पे रहा है। अगला क्वेश्चन है, अक्टूबर 2024 में जारी वायु गुणवत्ता सूचकांक यानी कि ए क्यू आई के आधार पर दुनिया का सबसे प्रदूषित शहर कौन सा है? तो राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी लाहौर, पाकिस्तान का लाहौर। अगला क्वेश्चन है, भारत और स्पेन किस वर्ष को संस्कृति, पर्यटन और कृत्रिम बुद्धिमत्ता यानी कि ए आई के रूप में मनाने पर सहमत हुए हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 2026 को। अगला क्वेश्चन, नेफेड के नए प्रबंध निदेशक यानी कि एमडी और सीईओ कौन बने हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन बी दीपक अग्रवाल नेफेड के नए एमडी एंड सीईओ बने हैं। नेफेड का फुल फॉर्म होता है national agriculture cooperative marketing federation of India. Hindi में क्या होगा? National agriculture cooperative marketing federation of India limited, Hindi में भी सेम है। 2 अक्टूबर 1958 को इसकी स्थापना हुई थी। मुख्यालय कहाँ पर है? नई दिल्ली में। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। केंद्र सरकार ने किस वर्ष में जनगणना शुरू करने का फैसला किया है? तो राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी, वर्ष 2025 में केंद्र सरकार ने जनगणना शुरू करने का फैसला किया है। अगला क्वेश्चन, विश्व न्याय परियोजना के कानून के शासन सूचकांक 2023 में भारत किस स्थान पर है? तो राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी, भारत जो है 79वें नंबर पे है। डिटेल में समझते हैं, world justice project rule of law index 2023 के अनुसार भारत 142 देशों में से 79वें स्थान पर है, जो वैश्विक स्तर पर कानून के शासन में लगातार गिरावट को दर्शाता है। टॉप तीन देखते हैं, डेनमार्क नंबर वन पे है, नॉर्वे नंबर टू पे है, फिनलैंड नंबर तीन पे है। और एशिया में भारत जो है तीसरे नंबर पे है। नंबर वन पे नेपाल है, नंबर टू पे श्रीलंका है। ये तो एशिया, एशिया की बात हो रही है। और ओवरऑल देखा जाए तो जो इंडिया है ना, पूरे वर्ल्ड में 79 नंबर पे है world justice projects rule of law index 2023 में।
और इसमें नंबर वन पे डेनमार्क, नंबर टू पे नॉर्वे, नंबर तीन पे फिनलैंड। रिपोर्ट की जारी करता है विश्व न्याय परियोजना। अगला क्वेश्चन है, अफगानिस्तान ए ने अल अमराड क्रिकेट ग्राउंड पर किस टीम को सात विकेट से हराकर एसीसी पुरुष T twenty emerging team Asia cup 2024 जीता है? तो यहाँ पे आपको क्वेश्चन में ही क्लियर हो गया कि इसमें जो विजेता है वो कौन है। तो विजेता है इसमें अफगानिस्तान ए। तो पूछा गया बताओ एसीसी पुरुष T twenty emerging team Asia cup 2024 में विजेता टीम तो अफगानिस्तान ए रही है, तो किसको हराया है, मतलब वो विजेता टीम कौन सी है, रनर अप टीम कौन सी है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी श्रीलंका ए। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, डिटेल में समझते हैं। अफगानिस्तान ए पुरुष क्रिकेट टीम ने श्रीलंका ए टीम को सात विकेट से हराकर छठा एसीसी पुरुष T twenty emerging team Asia cup 2024 जीता। एशियाई क्रिकेट परिषद ने अठारह सत्ताईस October 2024 तक ओमान में छठे एसीसी पुरुष इमर्जिंग टीम्स एशिया कप का आयोजन किया है। यह पहली बार था कि एसीसी पुरुष emerging team Asia cup T twenty प्रारूप में आयोजित किया गया था। अगला क्वेश्चन है, भारतीय चुनाव आयोग ने आगामी झारखंड चुनाव के लिए किसे ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी महेंद्र सिंह धोनी को चुनाव आयोग ने, भारतीय चुनाव आयोग ने झारखंड चुनाव के लिए ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य में एशियाई शेरों के लिए बरदा वन्यजीव अभ्यारण्य का उद्घाटन किया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी गुजरात। गुजरात राज्य में एशियाई शेरों के लिए बरदा वन्यजीव अभ्यारण्य का उद्घाटन किया गया, ये आपको ध्यान रखना है। प्रथम वैश्विक प्रकृति संरक्षण सूचकांक 2024 में भारत का स्थान क्या है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी भारत जो है 176 नंबर पे है। डिटेल में समझते हैं, October 2024 में जारी पहले वैश्विक प्रकृति संरक्षण सूचकांक 2024 में भारत को सबसे खराब प्रदर्शन करने वाले पाँच देशों में से एक के रूप में स्थान दिया गया है। प्रकृति संरक्षण के प्रति प्रतिबद्धता के मामले में भारत 180 देशों में 176वें स्थान पर है। अब देखिए फ्रेंड्स, टॉप तीन देख लीजिए। लग्जमबर्ग नंबर वन पे है, एस्टोनिया नंबर टू पे है, डेनमार्क नंबर थ्री पे है, ये आपको ध्यान रखना है। और भारत की रैंक 176 है, आखिरी स्थान मिला है किरीबाती को। अगला क्वेश्चन है, एनवायरनमेंट शिप इंडेक्स यानी कि ई एस I platform पर सूचीबद्ध होने वाला भारत का पहला बंदरगाह कौन सा बना है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी मोरमुगांव बंदरगाह, ये आपको ध्यान रखना है। और फ्रेंड्स अगर हम बात करें कि ये जो मोरमुगांव बंदरगाह है ये किस राज्य में है, तो ये गोवा राज्य में है, ये फैक्ट भी आपको ध्यान रखना है।
अगला क्वेश्चन है, रिलायंस इंडस्ट्रीज़ ने भारत में एक मजबूत एआई यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बुनियादी ढांचा स्थापित करने के लिए किसके साथ सहयोग किया है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा option A, Nvidia. Nvidia company आप सभी को पता है कि सेमीकंडक्टर बनाने वाली कंपनी है ये, ठीक है, सेमीकंडक्टर कंपनी है जो कि कंप्यूटर के ग्राफिक्स कार्ड मेनली बनाती है, ठीक है। तो यही पूछा गया है कि आपसे क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जा सकता है कि एनवीडिया ने किस भारतीय कंपनी के साथ समझौता किया है, तो रिलायंस इंडस्ट्रीज़ के साथ समझौता किया है। मुकेश मुकेश अंबानी के रिलायंस इंडस्ट्रीज़ ने अमेरिका की चिप निर्माता कंपनी एनवीडिया के साथ मिलकर भारत में एआई इंफ्रास्ट्रक्चर स्थापित करने की घोषणा की है। यह घोषणा N V Nvidia Nvidia AI summit 2024 में मुंबई में की गई है। तो आपको यही पता लग गया कि जो एनवीडिया एआई समिट है 2024 का मुंबई महाराष्ट्र में इसका आयोजन किया गया। इस सहयोग का उद्देश्य है भारत को एक प्रमुख बुद्धिमत्ता बाजार के रूप में स्थापित करना, जिसमें एनवीडिया की जी बी दो सौ सुपर कंप्यूटर तकनीक का उपयोग कर बड़े पैमाने पर एआई क्षमताओं को तैनात करने की योजना बनाई गई है। अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और स्पेन के प्रधानमंत्री पेड्रो सांचेज ने सी टू नाइन फाइव विमान के निर्माण के लिए टाटा एयरक्राफ्ट कॉम्प्लेक्स का उद्घाटन कहाँ किया है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन ए, गुजरात के वडोदरा में। यह आपने ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, अक्टूबर 2024 में पूर्व भारतीय महिला हॉकी टीम के कप्तान रानी रामपाल ने संन्यास की घोषणा की है। इन्हें किस वर्ष मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, वर्ष 2020 में। अगला क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, चौवनवें Dada Saheb Phalke life time achievement पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, मिथुन चक्रवर्ती को चौवनवें Dada Saheb Phalke life time achievement पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया। अभिनेता मिथुन चक्रवर्ती को 2022 के प्रतिष्ठित Dada Saheb Phalke life time achievement पुरस्कार के प्राप्तकर्ता के रूप में चुना गया। पिछले साल ना 2021 वाला, मतलब कि 2021 वाला कब मिला था? 2023 में मिला था, ठीक है। ये मिला था वहीदा रहमान को। मिथुन चक्रवर्ती को 8 अक्टूबर 2024 को आयोजित हुए सत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव पुरस्कार समारोह में इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। और आपको पता लग गया ना कि मिथुन चक्रवर्ती को 2024 में मिला दादा साहेब फाल्के पुरस्कार वर्ष 2022 के लिए। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत कजाकिस्तान संयुक्त सैन्य अभ्यास जिसका नाम है काजिंद 2024 का आठवां संस्करण कहाँ शुरू हुआ है? तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन सी, उत्तराखंड के औली में। ये आपने ध्यान रखना है, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और यहाँ पे आपको ये भी क्लियर हो गया जो काजिंद है ये भारत और कजाकिस्तान के बीच एक संयुक्त सैन्य अभ्यास है। और काजिंद 2024 जो है इसका आठवां संस्करण आयोजित हुआ 2024 में, कहाँ पर? उत्तराखंड के औली में। डिटेल में समझते हैं, भारत कजाकिस्तान संयुक्त सैन्य अभ्यास काजिंद 2024 30 सितंबर 2024 को पर्वतीय उत्तराखंड के औली में स्थित सूर्या विदेशी प्रशिक्षण नोड में शुरू हुआ है। काजिंद 2024 का आठवां संस्करण 30 सितंबर से 13 अक्टूबर 2024 तक औली में आयोजित किया गया। द्विपक्षीय सैन्य अभ्यास काजिंद पहली बार 2016 में आयोजित किया गया था।
फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो की क्वालिटी, वीडियो का कंटेंट और आपके रवि सर की मेहनत पसंद आ रही है, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरे कहने पे रवि स्टडी ऐप को ज़रूर इंस्टॉल कर लीजिए, बेस्ट कंटेंट मिलेगा आपको आपके एग्जाम के लिए। और current affairs पढ़ने के लिए current affairs by Ravi YouTube channel को ज़रूर सब्सक्राइब करना। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। न्यायमूर्ति मनमोहन ने किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के उच्च न्यायालय में मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ली है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी दिल्ली। अगला क्वेश्चन है हमारा, किस राज्य में कैटफिश की प्रजाति जिसका नाम क्या है एक्सोस्टोमा सेंटियोनॉय की खोज की गई है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी नागालैंड। नागालैंड में कैटफिश की प्रजाति एक्सोस्टोमा सेंटियोनॉय की खोज की गई है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। भारतीय सरकार ने जीडीपी गणना के लिए किस वर्ष को नया आधार वर्ष प्रस्तावित किया है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी 2022-23 को। भारतीय सरकार ने जीडीपी गणना के लिए नया आधार वर्ष प्रस्तावित किया है। अगला क्वेश्चन, उदयनिधि स्टालिन को किस राज्य का उप मुख्यमंत्री नियुक्त किया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए तमिलनाडु। तमिलनाडु का उप मुख्यमंत्री नियुक्त किया गया है किसे? उदयनिधि स्टालिन को। अगला क्वेश्चन, भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड यानी कि बीसीसीआई द्वारा किस शहर में नई राष्ट्रीय क्रिकेट अकादमी का उद्घाटन किया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए कर्नाटक के बेंगलुरु में। अगला क्वेश्चन है, Mother Mary comes to me किस लेखक का पहला संस्मरण है जिसे सितंबर 2025 में लॉन्च किया जाएगा? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अरुंधति रॉय का है। ठीक है, ये आप इनकी फ़ोटो देखिए अरुंधति रॉय जी की, इनकी संस्मरण है यानी कि इनका इनका मेमोर है ये, ठीक है, Mother Mary comes to me. ठीक है, एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट है ये। अगला क्वेश्चन है, एक October 2024 को जम्मू कश्मीर के नए डीजीपी के रूप में किसने पदभार ग्रहण किया है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी नलिन प्रभात ने एक October 2024 को जम्मू कश्मीर के नए डीजीपी बने हैं। अगला क्वेश्चन, किस देश की डसॉल्ट एविएशन कंपनी भारत में अपनी सहायक कंपनी खोलेगी? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी फ्रांस। फ्रांस देश की जो डसॉल्ट एविएशन कंपनी है ये भारत में अपनी सहायक कंपनी खोलेगी, ये आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, एक October 2024 को उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन यानी कि नाटो के महासचिव का पदभार किसने संभाला है? तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी एग्जाम के लिए है। तो राइट आंसर हो जाएगा option B Mark Rutte. Mark Rutte जो हैं, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये नाटो के नए महासचिव बने हैं। नाटो की बात कर लेते हैं, बेल्जियम के ब्रुसेल्स में इसका हेडक्वार्टर है, एग्जाम में कई बार पूछा गया है। इसकी स्थापना 4 अप्रैल 1949 को हुई थी। नाटो के, के वर्तमान में 32 सदस्य देश हैं और जो 32वां सदस्य रिसेंटली बना है वो स्वीडन बना है।
अगला क्वेश्चन है, 2024-25 के लिए इंडियन न्यूज़पेपर सोसाइटी का अध्यक्ष किसे नियुक्त, किसे चुना गया है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा option A M V Shre M V Shreyams Kumar. M V Shreyams Kumar Indian newspaper society I N S के अध्यक्ष बने हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। भारतीय फुटबॉल टीम ने किस देश को हराकर पुरुष सैफ अंडर 17 चैंपियनशिप 2024 जीती है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी बांग्लादेश। डिटेल में समझते हैं, भारतीय फुटबॉल टीम ने फाइनल में बांग्लादेश को 2-0 से हराकर 2024 पुरुष सैफ अंडर 17 चैंपियनशिप जीती है। फाइनल मुकाबला 30 सितंबर 2024 को थिम्पू भूटान के चांगली चांगली मिथांग स्टेडियम में खेला गया। 2024 पुरुष सैफ अंडर 17 चैंपियनशिप 22 से 30 सितंबर 2024 तक थिम्पू भूटान में आयोजित की गई थी। और इसी के साथ एक और इन्फॉर्मेशन आपको दे देता हूँ मैं कि जो सैफ पुरुष अंडर 20 वाला था ना चैंपियनशिप, इसकी विजेता रही है बांग्लादेश और उप विजेता रही है नेपाल। और यहाँ पे जो अंडर 17 वाला हुआ है ना चैंपियनशिप पुरुषों का, इसमें विजेता बांग्लादेश रही है। दोनों फैक्ट आपको ध्यान रखने हैं, दोनों क्वेश्चन एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य में देसी गायों को राज्य माता यानी कि गौ माता की उपाधि दी गई है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी महाराष्ट्र राज्य में देशी गायों को राज्य माता का दर्जा दिया गया है, यानी कि गौ माता का दर्जा दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, बुजुर्ग व्यक्तियों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस 2024 कब मनाया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी 1 अक्टूबर को बुजुर्ग व्यक्तियों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया। थीम है इसकी सम्मान के साथ वृद्ध होना, इंग्लिश में एजिंग विद डिग्निटी। अगला क्वेश्चन, सशस्त्र बल चिकित्सा सेवा की महानिदेशक के पद पर नियुक्त होने वाली पहली महिला कौन बनी है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी आरती सरीन। अगला क्वेश्चन, प्रतिष्ठित सशस्त्र रामानुजन पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा option A Alexander Dunn. Alexander Dunn को सशस्त्र रामानुजन पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया। अगला क्वेश्चन, नासा ने सुनीता विलियम्स को धरती पर वापस लाने के लिए स्पेस एक्स के सहयोग से किस मिशन को लॉन्च किया है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का option A crew 9 mission. अगला क्वेश्चन, महात्मा गांधी जी की 155वीं जयंती के अवसर पर नवनिर्मित बापू टावर का लोकार्पण कहाँ किया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए बिहार के पटना में। आपको बताना चाहता हूँ महात्मा गांधी जी की 155वीं जयंती के अवसर पर नवनिर्मित बापू टावर का उद्घाटन किया गया। अगला क्वेश्चन, इथेनॉल उत्पादन में भारत ने वैश्विक स्थान पर कौन सा स्थान हासिल किया है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए तीसरा स्थान हासिल किया है। डिटेल में समझते हैं, खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण मंत्री प्रहलाद जोशी ने भारत इथेनॉल का में दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा उत्पादक और उपभोक्ता बन गया, ये बताया है इन्होंने। टॉप तीन देख लेते हैं, अमेरिका नंबर वन पे, ब्राज़ील नंबर टू पे, भारत नंबर तीन पे रहा है।
अगला क्वेश्चन, क्लाउडिया शीनबाम किस देश की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, मैक्सिको की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है। नाम है इनका Claudia Sheinbaum. Claudia Sheinbaum Mexico की पहली महिला राष्ट्रपति चुनी गई है, ये आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, 21वीं पशुधन जनगणना अभियान का शुभारंभ किसके द्वारा किया गया है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन बी, राजीव रंजन सिंह। ये नाम आपको ध्यान रखना है, राजीव रंजन सिंह 21वीं पशुधन जनगणना अभियान का शुभारंभ इनके द्वारा किया गया है। केंद्रीय मंत्री श्री राजीव रंजन सिंह ने 25 अक्टूबर को 21वीं पशुधन जनगणना अभियान का शुभारंभ किया। 1919 से पशुधन जनगणना एक महत्वपूर्ण अभ्यास है जो हर 5 साल में आयोजित किया जाता है। जनगणना में एक व्यापक डोर टू डोर सर्वेक्षण शामिल है जो पालतू जानवरों और पक्षियों पर विस्तृत डेटा एकत्र करता है। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने भारत का पहला सुपर कैपेसिटर संयंत्र का अनावरण किया है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन बी, केरल। केरल राज्य ने भारत का पहला सुपर कैपेसिटर संयंत्र का अनावरण किया है। कैपेसिटर, सुपर कैपेसिटर एक विद्युत रासायनिक ऊर्जा भंडारण उपकरण है। केरल ने कैल्ट्रॉन कंपोनेंट कॉम्प्लेक्स में भारत की पहली सुपर कैपेसिटर विनिर्माण सुविधा का उद्घाटन किया है। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो के साथ मिलकर विकसित इस संयंत्र की लागत 42 करोड़ है, जिसका लक्ष्य प्रतिदिन 2000 सुपर कैपेसिटर का उत्पादन करना है, जबकि सालाना 22 करोड़ का उत्पादन होगा। अगला क्वेश्चन है, विश्व पशु दिवस 2024 का मनाया गया। वर्ल्ड एनिमल डे 2024 की यहाँ पे बात हो रही है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, 4 अक्टूबर को। विश्व पशु दिवस 2024 का विषय देख लीजिए, दुनिया उनका भी घर है, इंग्लिश में the world is their home too. अगला क्वेश्चन है, अक्टूबर 2024 में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने कितनी भाषाओं को शास्त्रीय भाषा का दर्जा देने को मंजूरी दी है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी, 5। ये आपने ध्यान रखना है। डिटेल में समझते हैं, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने 3 अक्टूबर 2024 को 5 भाषाओं को शास्त्रीय भाषा का दर्जा देने को मंजूरी दे दी है। यह भाषाएं मराठी, बंगाली, असमिया, पाली और प्राकृत हैं। ठीक है, ये 5 नई भाषा जो है ये शामिल की गई हैं। अब तक भारत में 6 शास्त्रीय भाषा रही हैं, तमिल, तेलुगु, मलयालम, कन्नड़, संस्कृत और उड़िया। ठीक है, अब 5 अब ऐड करी गई हैं, 6 पहले थी, अब कितनी हो गई हैं शास्त्रीय भाषाएं? 11 हो गई हैं। ये एग्जाम में आपसे पूछा जाएगा। और तमिल पहली भाषा थी जिसे 2004 में शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया था। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अक्टूबर 2024 में भारत का समुद्री डीकार्बनाइजेशन सम्मेलन किस राज्य या यूटी में संपन्न हुआ है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, नई दिल्ली में।
डिटेल में समझते हैं, बंदरगाह, जहाजरानी और जलमार्ग मंत्रालय और एशियाई विकास बैंक ने भारत में समुद्री डीकार्बनाइजेशन पर सम्मेलन की सह मेजबानी की है। डीकार्बोनाइजेशन क्या होता है? मानव गतिविधियों से उत्सर्जित कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा को कम करना और इसे पूरी तरह से ख़त्म करना होता है। अगला क्वेश्चन है, पच्चीसवां हॉर्नबिल महोत्सव किस राज्य में मनाया गया है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए, नागालैंड में पच्चीसवां हॉर्नबिल महोत्सव जो है ये मनाया गया। हॉर्नबिल उत्सव हर साल 1 से 10 दिसंबर के बीच नागालैंड में मनाया जाता है। हॉर्नबिल उत्सव का नाम विश्व स्तर पर सम्मानित पक्षी हॉर्नबिल के नाम पर रखा गया, जिसे राज्य की अधिकांश जनजातियों में लोक कथाओं में प्रदर्शित किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, एशिया स्वच्छ ऊर्जा शिखर सम्मेलन 2024 कहाँ आयोजित किया गया है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए, सिंगापुर में। डिटेल में समझते हैं, एशिया क्लीन एनर्जी समिट 2024 का आयोजन 22 से 24 अक्टूबर 2024 को सिंगापुर में किया गया, जो कि सिंगापुर अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा सप्ताह का एक प्रमुख हिस्सा है। इस सम्मेलन का उद्देश्य एशिया प्रशांत क्षेत्र के लिए एक स्थायी भविष्य को आकार देने के लिए वैश्विक नेताओं को एकजुट करना है। 2024 की इसकी थीम है नीति, वित्त और प्रौद्योगिकी का एकीकरण, जलवायु कार्रवाई और स्थिरता को बढ़ावा देना। इंग्लिश में integrating policy, finance and technology to promote climate action and sustainability. बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अक्टूबर 2024 में डॉक्टर नीना मल्होत्रा को किस देश में भारतीय राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, स्वीडन में। स्वीडन में भारतीय राजदूत के रूप में नियुक्त हुई हैं डॉक्टर नीना मल्होत्रा। भारत सरकार ने डॉक्टर नीना मल्होत्रा को स्वीडन के लिए भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया है। स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम है, मुद्रा है स्वीडिश क्रोना। प्रधानमंत्री यहाँ के हैं उल्फ क्रिस्टरसन। अगला क्वेश्चन, एक्सिस बैंक के एमडी और सीईओ कौन बने हैं? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन सी, अमिताभ चौधरी। अमिताभ चौधरी को एक्सिस बैंक ने फिर से तीन साल के नए कार्यकाल के लिए अपना एमडी एंड सीईओ नियुक्त किया है। एक्सिस बैंक की स्थापना तीन दिसंबर 1993 को हुई थी। मुख्यालय मुंबई महाराष्ट्र में है। अगला क्वेश्चन है, किस बैंक ने असम में 500 मेगावाट सौर संयंत्र के लिए 434 मिलियन डॉलर के ऋण को मंजूरी दी है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, एशियाई विकास बैंक, यानी कि ए डी बी। अगला क्वेश्चन है, अक्टूबर 2024 में खेल मंत्रालय ने निम्न में से कौन सा पुरस्कार बंद कर दिया है? तो राइट आंसर हो जाता है option A, Dhyanchand life time पुरस्कार। ये बंद कर दिया है अक्टूबर 2024 में खेल मंत्रालय ने। अगला क्वेश्चन है, सखारोव पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी, ए और बी दोनों, मारिया कोरिना मसाडो और एडमंडो गोंजालेज। ये दोनों नाम आपको ध्यान रखने हैं।
यूरोपीय संघ के वरिष्ठ सांसदों ने वेनेजुएला के विपक्षी नेताओं मारिया कोरिना मसाडो और एडमंडो गोंजालेज को सखारोव पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया। यह पुरस्कार इन्हें वेनेजुएला में स्वतंत्रता और लोकतंत्र को बहाल करने के लिए उनकी बहादुर लड़ाई के लिए दिया गया है। सखारोव पुरस्कार क्यों दिया जाता है? यह पुरस्कार मानवाधिकारों और स्वतंत्रता की वकालत करने वाले व्यक्तियों और आंदोलनों को मान्यता देने के लिए दिया जाता है। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव 2024 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, कुरुक्षेत्र में अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव 2024 का आयोजन किया जाएगा। अगला question, JP Morgan Chase India का नया सीईओ किसे नियुक्त किया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, प्रणव चावड़ा को जेपी मॉर्गन चेज इंडिया का नया सीईओ नियुक्त किया गया है। अगला क्वेश्चन, बिहार के पहले शुष्क बंदरगाह जिसे कि ड्राई पोर्ट भी कहते हैं की स्थापना कहाँ की गई है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, बिहार का जो पटना के पास बिहटा है, यहाँ पर बिहार के पहले शुष्क बंदरगाह की स्थापना हुई है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। भारत और किस देश के बीच समुद्री द्विपक्षीय अभ्यास सिम्बेक्स का इकतीसवां संस्करण आयोजित हुआ है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी, सिंगापुर। यह आपने ध्यान रखना है, सिम्बेक्स मतलब क्या, एस से सिंगापुर, आई से इंडिया, ठीक है। तो मैरीटाइम एक्सरसाइज है ये, और ये किसके बीच में होता है सिम्बेक्स? भारत और सिंगापुर के बीच में होता है। और इसका 2024 में ना 31 नंबर का एडिशन हुआ है, ये आपको ध्यान रखना है। डिटेल में समझते हैं, सिंगापुर भारत समुद्री द्विपक्षीय अभ्यास जिसे सिम्बेक्स बोला जाता है, इकतीसवां संस्करण इकतीस, इकतीसवां संस्करण 23 से 29 अक्टूबर 2024 तक आयोजित किया गया। सिंगापुर नौसेना का जहाज आरएसएस टेनिशियस सिंगा सिम्बेक्स 2024 में भाग ले रहा है। यह अभ्यास दो चरणों में आयोजित किया जाना है, 23 से 25 अक्टूबर तक विशाखापत्तनम में और 28 से 29 अक्टूबर तक बंगाल की खाड़ी में। अगला question, international shooting sport federation यानी कि आईएसएसएफ द्वारा वर्ष के सर्वश्रेष्ठ पुरुष एथलीट के रूप में किसे सम्मानित किया गया है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी, लियू युकुन को। डिटेल में समझते हैं, चीन के लियू युकुन को international shooting sport federation ISSF द्वारा वर्ष के सर्वश्रेष्ठ पुरुष एथलीट के रूप में सम्मानित किया गया। इसके अलावा कोरिया की यांग जी इन को महिला एथलीट ऑफ द ईयर घोषित किया गया। तो दोनों नाम आपके लिए ध्यान रखना है, पुरुषों वाला भी और महिला वाला भी। पुरुषों वाला है लियू युकुन और महिला वाला यांग जी इन को। अगला क्वेश्चन, 24 अक्टूबर 2024 को जारी फीफा रैंकिंग में भारतीय पुरुष फुटबॉल टीम किस स्थान पर रही है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, 125वीं स्थान पर रही है भारत की टीम। 24 अक्टूबर 2024 को जारी ताज़ा फीफा रैंकिंग में भारतीय पुरुष फुटबॉल टीम एक पायदान के फ़ायदे से 125वें स्थान पर पहुंच गई है 2024 में। टॉप तीन देख लेते हैं, अर्जेंटीना नंबर वन पे है, फ्रांस नंबर टू पे है, स्पेन नंबर तीन पे है।
अगला क्वेश्चन, यात्रा रुझान रिपोर्ट के अनुसार 2025 में भारतीय यात्रियों के लिए सबसे लोकप्रिय गंतव्य के रूप में कौन सा शहर शीर्ष पर है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी शिलोंग। डिटेल में समझते हैं। इस रिपोर्ट में सर्वश्रेष्ठ मूल्य गंतव्य श्रेणी बेस्ट वैल्यू डेस्टिनेशन सूची नामक एक नई सूची जारी की गई है। इसमें उन शहरों के नाम शामिल है जो पैसों के लिहाज से सबसे यादगार अनुभव देते हैं और पिछले एक साल में जिनके हवाई टिकट के दाम में सबसे ज़्यादा गिरावट दर्ज की गई है। टॉप तीन देख लेते हैं पूरे विश्व में। अलमाटी कजाकिस्तान का नंबर वन पे, जकार्ता इंडोनेशिया का नंबर टू पे और मलेशिया का कुआलालंपुर नंबर तीन पे है। ठीक है, ये वर्ल्ड की बात हो रही है। तो भारत में ना शिलोंग नंबर एक पे है। शिलोंग कहाँ पे है? मेघालय में। अगला क्वेश्चन है महात्मा गांधी, नेक्स्ट है महात्मा गांधी नेतृत्व पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी दारा सिंह खुराना को महात्मा गांधी नेतृत्व पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है। Global anti racism championship award 2024 से किसे सम्मानित किया गया है? तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन बी उर्मिला चौधरी को global anti racism championship award 2024 से सम्मानित किया गया। अगला क्वेश्चन है, अक्टूबर 2024 में पश्चिमी हिमालय में एक सांप की प्रजाति जिसका नाम क्या है एंग्यू एंग्यूकुलस डिकेप्रियो की खोज की गई है। इसका नाम किस अभिनेता के नाम पर रखा गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए लियोनार्डो डिकेप्रियो के नाम पर। अगला क्वेश्चन, भारत ने विशाखापत्तनम के शिप बिल्डिंग सेंटर में अपनी चौथी परमाणु संचालित बैलिस्टिक मिसाइल पनडुब्बी को लॉन्च किया है। इसका कोड नेम क्या है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी एस फोर पनडुब्बी। अब जो भारत की चारों जो बैलिस्टिक मिसाइल पनडुब्बी है इनके नाम देख लीजिए। भारत की पहली बैलिस्टिक मिसाइल पनडुब्बी आईएनएस अरिहंत, दूसरी आईएनएस अरिघाट, तीसरी आईएनएस परमाणु पनडुब्बी अरिहंत श्रेणी की थी, ठीक है, और चौथी आईएनएस अरिदमन, ठीक है, का नाम ही एस फोर रखा गया है। अगला क्वेश्चन है, वैश्विक मीडिया और सूचना साक्षरता सप्ताह 2024 यानी कि global media and information literacy week 2024 कब मनाया गया है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी 24 से 31 अक्टूबर तक। इसकी थीम देख लीजिए, सूचना के नए डिजिटल मोर्चे, सार्वजनिक हित की जानकारी के लिए मीडिया और सूचना साक्षरता। इंग्लिश में new digital frontiers of information, media and information literacy for information of public interest. अगला क्वेश्चन, अक्टूबर में जारी आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 2024 में भारत किस स्थान पे है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी भारत जो है 84वें स्थान पे है, ये आपने ध्यान रखना है। अगला है, डिटेल में समझ लेते हैं, फ्रेजर इंस्टीट्यूट कनाडा ने 2024 विश्व की आर्थिक स्वतंत्रता रिपोर्ट जारी की है जो एक सौ पैंसठ क्षेत्राधिकारों में आर्थिक स्वतंत्रता का आकलन करती है। टॉप तीन देख लीजिए, हांगकांग नंबर वन पे, सिंगापुर नंबर टू पे, स्विट्जरलैंड नंबर तीन पे है। भारत का स्थान इसमें 84 है।
अगला क्वेश्चन, हांगकांग और शंघाई बैंकिंग कॉरपोरेशन यानी कि एच एस बी सी की पहली महिला सी एफ ओ कौन बनी है? तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन बी पाम कौर। अगला क्वेश्चन है, विश्व पोलियो दिवस 2024 कब मनाया गया है? आंसर हो जाता है ऑप्शन बी 24 अक्टूबर को विश्व पोलियो दिवस 2024 मनाया गया। थीम देख लेते हैं, हर बच्चे तक पहुंचने के लिए एक ग्लोबल मिशन, इंग्लिश में global mission to reach every child. अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र दिवस 2024 यानी कि वर्ल्ड यूनाइटेड नेशंस डे की बात हो रही है यहाँ पे, कब मनाया गया है 2024 में? आंसर हो जाता है ऑप्शन बी 24 अक्टूबर को। नेक्स्ट है, किस राज्य में यातायात निगरानी के लिए एक नया सिटीजन सेंटिनल ऐप लॉन्च किया गया है? आंसर हो जाता है ऑप्शन बी केरल में यातायात निगरानी के लिए नया सिटीजन सेंटिनल ऐप को लॉन्च किया गया है। अगला क्वेश्चन, दलित उपकोटा लागू करने वाला पहला राज्य कौन सा बना है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी हरियाणा दलित उपकोटा लागू करने वाला पहला राज्य बना है। बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ, कोयला मंत्रालय के सचिव का पदभार किसने ग्रहण किया है? आंसर हो जाता है ऑप्शन सी विक्रम देव दत्त ने कोयला मंत्रालय के सचिव का पदभार ग्रहण किया है। बंगाल की खाड़ी में उठे चक्रवात तूफान जिसका नाम दाना बोल सकते हो या डाना बोल सकते हो का नामकरण किस देश ने किया है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन सी कतर देश ने। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, सोलहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2024 की मेजबानी कौन सा देश, किस देश ने करी है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन डी रूस देश ने। रूस देश का जो शहर है कज़ान, यहाँ पर सोलहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन हुआ है। रूस के कज़ान शहर में 22 से 23 अक्टूबर 2024 को सोलहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन का आयोजन हुआ है। इसमें भारत का प्रतिनिधित्व प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया है। इस सम्मेलन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की भागीदारी न सिर्फ भारत रूस संबंधों का मजबूत करेगी बल्कि वैश्विक शक्ति संतुलन पर भी गहरा प्रभाव डालेगी। देखिए फ्रेंड्स, बात यहाँ पे ब्रिक्स की हुई है तो ब्रिक्स के बारे में मैं आपको समझा देता हूँ। वर्ष 2001 में ब्रिटिश अर्थशास्त्री जिम ओ नील ने ब्राज़ील, रूस, भारत और चीन को मिलाकर ब्रिक्स शब्द को गढ़ा था। वर्ष 2006 में ब्राज़ील, रूस, भारत तथा चीन के विदेश मंत्रियों की एक बैठक में इसे औपचारिक रूप प्रदान किया गया। वर्ष 2010 में इसमें दक्षिण अफ्रीका भी शामिल हुआ और ब्रिक जो है ब्रिक्स में बदल गया। वर्तमान में इसके 10 सदस्य हैं: ब्राज़ील, रूस, भारत, चीन, दक्षिण अफ्रीका, मिस्र, इथोपिया, ईरान, सऊदी अरब और संयुक्त अरब अमीरात। भारत ने पहली बार वर्ष 2012 में ब्रिक्स की अध्यक्षता की थी। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। जैव विविधता शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ है, यानी कि कॉप 16 कहाँ पर आयोजित हुआ है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन ए कोलंबिया के कैली में।
अगला क्वेश्चन है, फुटबॉल में पचासवां अंतर्राष्ट्रीय गोल करने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन बी बाला देवी। ये नाम आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन, विश्व एनेस्थीसिया दिवस 2024 कब मनाया गया है? तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन बी 16 अक्टूबर को विश्व एनेस्थीसिया दिवस 2024 मनाया गया। इसकी थीम है वर्क प्लेस वेलबींग। अगला क्वेश्चन है, माउंट शीशा पंगमा पर चढ़ने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा option D Arjun Vajpayee. Arjun Vajpayee Mount Shishapangma पर चढ़ने वाले पहले भारतीय बने हैं। अगला क्वेश्चन, भारत की पहली स्वदेशी बुलेट ट्रेन कौन सी कंपनी बनाएगी? तो राइट आंसर हो जाता है option A B E M L. ये आपने ध्यान रखना है। डिटेल में समझते हैं, सरकारी company Bharat earth movers limited यानी कि B E M L eight double six point eight seven crore रुपए में भारत की पहली स्वदेश निर्मित बुलेट ट्रेन का निर्माण करेगी। बी एम एल की बात कर लेते हैं, 1964 में इसकी स्थापना हुई थी, मुख्यालय बेंगलुरु कर्नाटक में है। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के किस शहर को यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल किया जाएगा? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी ओरछा। अगर हम बात करें यूनेस्को की, संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन फुल फॉर्म होता है। 16 नवंबर 1945 को स्थापना हुई थी, मुख्यालय पेरिस फ्रांस में है, महानिदेशक है आंद्रे एंजोले। अगला क्वेश्चन है हमारा, तेईसवीं एससीओ बैठक में, फ्रेंड्स ये जो एससीओ बैठक है ना, ये है शासन अध्यक्षों की बैठक, ठीक है, तो इसमें भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी एस जयशंकर जी ने, हमारे देश के विदेश मंत्री हैं। और इसका आयोजन कहाँ पर हुआ? इस्लामाबाद में, पाकिस्तान के इस्लामाबाद में। इस बैठक की अध्यक्षता पाकिस्तान के प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ ने की है। इसमें चीन, रूस, ईरान और मध्य एशियाई देशों के नेता भी शामिल हुए हैं। बात यहाँ पे एससीओ की हुई है। वर्ष 2001 में एससीओ के गठन से पहले कजाकिस्तान, चीन, किर्गिस्तान, रूस और ताजिकिस्तान शंघाई फाइव के सदस्य थे। वर्ष 2001 में संगठन में उज्बेकिस्तान के शामिल होने के बाद शंघाई फाइव का नाम बदलकर एससीओ कर दिया गया। भारत और पाकिस्तान 2017 में इसमें सदस्य बने। नौवां सदस्य, नौवां देश शामिल हुआ ईरान, दसवां बेलारूस। और एससीओ का मुख्यालय कहाँ पर है? बीजिंग, चीन में। महासचिव हैं झांग मिंग। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय गरीबी उन्मूलन दिवस 2024 कब मनाया गया है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन सी 17 अक्टूबर को। थीम देख लीजिए, सामाजिक और संस्थागत दुर्व्यवहार को समाप्त करना, न्यायपूर्ण, शांतिपूर्ण और समावेशी समाज के लिए मिलकर कार्य करना। इंग्लिश में ending social and institutional abuses, working together for a just, peaceful and inclusive society.
अगला क्वेश्चन है, उच्चतम न्यायालय ने नई न्याय की देवी की प्रतिमा का अनावरण किया है, इसमें क्या बदलाव किए गए हैं? तो राइट आंसर हो जाता है option D, A and B दोनों। आंखों पर बंधी पट्टी हटा दी गई है, तलवार की जगह संविधान को स्थापित किया गया है, ये आपने ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, इंडिया मोबाइल कांग्रेस 2024 का आयोजन कहाँ किया गया है? तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन ए, नई दिल्ली में इंडिया मोबाइल कांग्रेस 2024 का आयोजन हुआ। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ विश्व दूरसंचार मानकीकरण सभा 2024 कार्यक्रम के दौरान भारत मंडपम में इंडिया मोबाइल कांग्रेस के आठवें संस्करण का उद्घाटन किया और इस अवसर पर प्रदर्शित प्रदर्शनी का अवलोकन किया है। थीम देख लीजिए, द फ्यूचर is now इसकी थीम है। अगला क्वेश्चन है, एचडीएफसी बैंक ने किस देश में अपनी पहली शाखा का उद्घाटन किया है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए, सिंगापुर में एचडीएफसी बैंक ने अपनी पहली शाखा का उद्घाटन किया है। सिंगापुर के मौद्रिक प्राधिकरण से थोक बैंकिंग लाइसेंस प्राप्त करने के बाद एचडीएफसी बैंक ने सिंगापुर में अपनी पहली शाखा का उद्घाटन किया। एचडीएफसी बैंक की स्थापना अगस्त 1994 में हुई थी। मुख्यालय मुंबई महाराष्ट्र में है। एमडी हैं शशिधर जगदीशन। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के काकसर ब्रिज का नाम बदलकर कैप्टन अमित भारद्वाज सेतु रखा गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, लद्दाख। लद्दाख का है काकसर ब्रिज, इसका नाम बदलकर कैप्टन अमित भारद्वाज सेतु रखा गया है। अगला क्वेश्चन है, बहुउद्देशीय पोत एलएनटी परियोजना के पहले जहाज समर्थक का शुभारंभ कहाँ किया गया है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन बी, चेन्नई में। नेक्स्ट है, जम्मू कश्मीर के नए उप मुख्यमंत्री कौन बने हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, सुरेंद्र चौधरी जम्मू कश्मीर के उप मुख्यमंत्री बने हैं। डिटेल में समझते हैं, उमर अब्दुल्ला ने जम्मू कश्मीर के मुख्यमंत्री पद की शपथ ली है। वहीं सुरेंद्र कुमार चौधरी को डिप्टी सीएम बनाया गया। जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल हैं मनोज सिन्हा। अगला क्वेश्चन, सिविल सेवकों की क्षमता विकास को बढ़ाने के लिए किसने कर्मयोगी सप्ताह या बोल सकते हो राष्ट्रीय शिक्षण सप्ताह का उद्घाटन किया है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय निशानेबाजी खेल महासंघ आईएसएसएफ विश्व कप फाइनल 2024 में भारतीय निशानेबाजों ने कितने पदक जीते हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, चार पदक जीते हैं। भारतीय निशानेबाजों ने आईएसएसएफ यानी कि अंतर्राष्ट्रीय निशानेबाजी खेल महासंघ विश्व कप फाइनल 2024 अभियान में चार पदक जीते, जिसमें कि दो रजत हैं, दो कांस्य हैं। प्रतियोगिता में भारत दो रजत और दो कांस्य के साथ नौवें स्थान पे है, ये आपको ध्यान रखना है। चीन कुल आठ पदक के साथ शीर्ष स्थान पर है। अगला क्वेश्चन है हमारा, विश्व सांख्यिकी दिवस 2024 कब मनाया गया? वर्ल्ड स्टैटिस्टिक्स डे 2024 की बात हो रही है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, 20 अक्टूबर को।
अगला क्वेश्चन है, झारखंड के नए पुलिस महानिदेशक यानी कि डीजीपी कौन बने हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अजय सिंह जो हैं झारखंड के नए डीजीपी बने हैं। अगला क्वेश्चन, डब्ल्यू आर शतरंज मास्टर्स कप किसने जीता है? तो राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन बी अर्जुन एरिगेसी ने डब्ल्यू आर शतरंज मास्टर्स कप अपने नाम करा है। अगला क्वेश्चन, कर्नाटक के सभी एसटी आवासीय विद्यालयों एवं रायचूर विश्वविद्यालय का नाम किसके नाम पर रखा जाएगा? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी महर्षि वाल्मीकि के नाम पर। अगला क्वेश्चन है हमारा, वैश्विक बहुआयामी गरीबी सूचकांक 2024 में अत्यंत गरीबों की संख्या के मामले में कौन सा देश शीर्ष पर है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी भारत देश। टॉप फाइव देख लेते हैं, भारत नंबर वन पे है, पाकिस्तान नंबर टू पे, इथोपिया नंबर तीन पे, नाइजीरिया चार पे और कांगो नंबर पाँच पे। अगला क्वेश्चन है हमारा, सुप्रीम कोर्ट में स्थापित न्याय की देवी की नई मूर्ति बनाने वाले शिल्पकार कौन हैं? राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का हमारा option A Vinod Goswami. Next है, भारतीय वाणिज्य मंडल यानी कि आईसीसी के अध्यक्ष कौन बने हैं? इंडियन चैम्बर ऑफ कॉमर्स की बात हो रही है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अभ्युदय जिंदल। आईसीसी की बात कर लेते हैं, यह एक प्रमुख राष्ट्रीय व्यापार संघ 1925 में स्थापना हुई थी, मुख्यालय कोलकाता में है। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत और किस देश ने द्विपक्षीय नौसैनिक अभ्यास नसीम अल बहर का आयोजन किया है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए ओमान। भारत और ओमान देश ने द्विपक्षीय नौसैनिक अभ्यास नसीम अल बहर का आयोजन किया है। भारतीय नौसेना और ओमान की रॉयल नौसेना का समुद्री अभ्यास 13 से 18 अक्टूबर 2024 तक गोवा के तट पर आयोजित किया गया। इस अभ्यास में आईएनएस त्रिकंद और डॉर्नियर समुद्री गश्ती विमान ने भाग लिया है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, कटी बिहू महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी असम में कटी बिहू महोत्सव का आयोजन किया गया। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने एशियाई विकास बैंक यानी कि एडीबी के सहयोग से स्विफ्ट परियोजना की शुरुआत की है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी असम। असम राज्य सरकार ने एशियाई विकास बैंक यानी कि एडीबी के सहयोग से स्विफ्ट परियोजना की शुरुआत की है। एडीबी की बात करते हैं, 1966 में इसकी स्थापना हुई थी। मुख्यालय कहाँ पे है? मांडलियांग फिलीपींस में। अध्यक्ष है मासासुगो अस्कावा। 69 इसके सदस्य देश हैं। अगला क्वेश्चन है, किस संगठन ने बाकू अजरबैजान में यूएनएफसीसीसी की होने वाली कॉप उनतीस की बैठक से पहले उत्सर्जन अंतराल रिपोर्ट 2024 प्रकाशित की है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यूएनईपी ने, यानी कि संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम ने। मुख्यालय नैरोबी केन्या में है। 5 जून 1972 को इसकी स्थापना हुई थी। कार्यकारी निदेशक इंगर एंडरसन है। अगला क्वेश्चन है हमारा, ग्लोबल फाइनेंस पत्रिका ने किस भारतीय बैंक को 2024 के लिए भारत का सर्वश्रेष्ठ बैंक घोषित किया है? तो आंसर हो जाएगा option C State Bank of India यानी कि एसबीआई को।
अगला क्वेश्चन है, October 2024 में एशियाई सुनहरी बिल्ली असम के किस राष्ट्रीय उद्यान में देखी गई है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, मानस राष्ट्रीय उद्यान में एशियाई सुनहरी बिल्ली देखी गई है। अगला क्वेश्चन है, October 2024 में प्रसिद्ध भौतिकी विज्ञानी रोहिणी गोडबोले का बहत्तर वर्ष की आयु में निधन हो गया, उन्हें किस वर्ष पद्मश्री से सम्मानित किया गया था? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, वर्ष 2019 में। अगला क्वेश्चन है, October 2024 में अंतर्राष्ट्रीय टेनिस हॉल ऑफ फेम में किसे चुना गया है? तो आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन डी, ए और बी दोनों, मारिया शारापोवा और ब्रायन ब्रदर्स को। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। किस संगठन ने 24 October 2024 को अपना तिरसठवां स्थापना दिवस मनाया है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, आईटीबीपी ने। डिटेल में समझते हैं, झारखंड के मसूरी में भारत तिब्बत सीमा पुलिस अकादमी ने 24 October 2024 को आईटीबीपी का तिरसठवां स्थापना दिवस मनाया। यह उन्नीस सौ बासठ के चीन भारत युद्ध के बाद उन्नीस सौ बासठ में स्थापित सात केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बलों में से एक है। आईटीबीपी का मुख्यालय नई दिल्ली में है। महानिदेशक राहुल रसगोत्रा हैं। आदर्श वाक्य शौर्य, दृढ़ता, कर्म निष्ठा है। अगला क्वेश्चन है, October 2024 में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने अंतरिक्ष क्षेत्र के लिए कितने करोड़ रुपए के उद्यम पूंजी कोष को मंजूरी दी है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन सी, एक हज़ार करोड़ रुपए। ये आपने ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है हमारा, October 2024 में जेड मोड़ यानी कि जेड मोड़ टनल के पास आतंकवादी हमला हुआ, यह टनल किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन ए, जम्मू कश्मीर में है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में कैबिनेट सुरक्षा समिति ने किस राज्य के नागयालंका में एक नई मिसाइल परीक्षण रेंज की स्थापना को मंजूरी दी है? तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन सी, आंध्र प्रदेश। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए ये। अगला क्वेश्चन है, October 2024 में दुनिया की सर्वोच्च रैंक वाली भारतीय टेबल टेनिस खिलाड़ी कौन बनी है? तो राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन ए, श्रीजा अकुला। अगला क्वेश्चन है, रेलवे स्पोर्ट्स प्रमोशन बोर्ड ने किसे हराकर सीनियर महिला अंतर विभागीय राष्ट्रीय हॉकी चैंपियनशिप 2024 का खिताब जीता? तो राइट आंसर है ऑप्शन बी, इंडियन ऑयल को हराकर। यह आपने ध्यान रखना है। जीता कौन है? रेलवे स्पोर्ट्स प्रमोशन बोर्ड यानी कि आरएसपीबी जीत लिया है इसने सीनियर महिला अंतर विभागीय राष्ट्रीय हॉकी चैंपियनशिप 2024। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के नेशनल साइंस सेंटर में पहली बार कोयला गैलरी का उद्घाटन किया गया है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, नई दिल्ली। अगला क्वेश्चन है, पाकिस्तान का अगला मुख्य न्यायाधीश किसे नियुक्त किया गया है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, न्यायमूर्ति याह्या अफरीदी को।
नेक्स्ट क्वेश्चन, October 2024 में विश्व स्वास्थ्य संगठन ने किस देश को मलेरिया मुक्त घोषित किया है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, मिस्र देश को मलेरिया मुक्त घोषित किया गया, या बोलो इजिप्ट देश को। मिस्र ने 20 October 2024 को विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा औपचारिक रूप से मलेरिया मुक्त घोषित होकर एक महत्वपूर्ण सार्वजनिक स्वास्थ्य उपलब्धि हासिल की है। विश्व स्वास्थ्य संगठन की बात कर लेते हैं, डब्ल्यू एच ओ की बात कर लेते हैं। जिनेवा स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है। 7 अप्रैल 1948 को स्थापना हुई थी। महानिदेशक टेड्रोस एडहेनॉम गैब्रेसिस हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, October 2024 में एशियाई विकास बैंक के 69वें सदस्य के रूप में कौन शामिल हुआ है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन सी, इजराइल देश जो है ए डी बी का 69वां सदस्य बन गया है। अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सहयोग के क्षेत्र में एक महत्वपूर्ण विकास के रूप में इजराइल एशियाई विकास बैंक का नवीनतम सदस्य बना। ए डी बी की बात कर लेते हैं, मुख्यालय मनीला फिलीपींस में है। 19 दिसंबर 1966 को स्थापना, अध्यक्ष हुई थी मासासुगु अस्कावा अध्यक्ष हैं। अगला क्वेश्चन है, 8 से 10 जनवरी 2025 को 18वें प्रवासी भारतीय दिवस का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन सी, ओडिशा के भुवनेश्वर में। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य के दतिया अस्पताल में महिलाओं की सुरक्षा बढ़ाने के लिए पिंक अलार्म की शुरुआत की गई है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी, मध्य प्रदेश का है दतिया अस्पताल। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। किस राज्य के मदरसा शिक्षा बोर्ड ने राज्य भर में 416 मदरसों में संस्कृत को अनिवार्य विषय बनाने का प्रस्ताव दिया है? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन बी, उत्तराखंड। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नमो भारत ट्रेनों के संचालन की पहली वर्षगांठ को चिन्हित करने के लिए किस तिथि को नई दिल्ली में नमो भारत दिवस मनाया गया है? आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी, 21 October 2024 को। अगला क्वेश्चन है, विश्व ऑस्टियोपोरोसिस दिवस 2024 कब मनाया गया है? आंसर हो जाता है ऑप्शन बी, 20 October को। विश्व ऑस्टियोपोरोसिस दिवस प्रतिवर्ष 20 October को मनाया जाता है। ऑस्टियोपोरोसिस एक चिकित्सा स्थिति है जिसमें हड्डियां बहुत कमज़ोर हो जाती हैं। 2024 की थीम है नाजुक हड्डियों को ना सहें, इंग्लिश में से नो टू फ्रगाइल बोन्स। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा किशोर कुमार सम्मान 2023 से किसे सम्मानित किया जाएगा? आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, राजकुमार हिरानी को। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। विश्व कपास दिवस 2024 कब मनाया गया? आंसर हो जाता है ऑप्शन बी, 7 October को विश्व कपास दिवस 2024 मनाया गया। विश्व कपास दिवस हर साल 7 October को मनाया जाता है। थीम है इसकी अच्छे के लिए कपास, इंग्लिश में कॉटन फॉर गुड। अगला क्वेश्चन है, ओडिशा में तेंदुआ अनुमान 2024 जारी किया गया, इसके तहत ओडिशा में तेंदुओं की संख्या बढ़कर कितनी हो गई है? आंसर हो जाता है ऑप्शन ए 696।
ओडिशा में तेंदुआ अनुमान 2024 जारी किया गया, इसमें 696 की औसत संख्या का अनुमान लगाया गया। ओडिशा में तेंदुओं की संख्या 22% की वृद्धि हुई है, यह आपको ध्यान रखना है। और 2022 और 2024 के बीच यह 568 से बढ़कर 696 हो गई है। एनटीसीए की नवीनतम रिपोर्ट के अनुसार भारत में तेंदुओं की आबादी कितनी है? 13,874, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो में मैंने आपको 151 क्वेश्चन करवा दिए। अब दो क्वेश्चन का आपके लिए टेस्ट आ गया, जिसका आंसर आपने कमेंट बॉक्स में देना है। तो पहला क्वेश्चन है आपके लिए टेस्ट का, नौवां आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 का खिताब किसने जीता है? चार ऑप्शन है, आंसर आपने कमेंट बॉक्स में देना है। दूसरा क्वेश्चन है, लुओंग कोवांग को किस देश का राष्ट्रपति नियुक्त किया गया है? चार ऑप्शन है आपके पास। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो कंप्लीट हुई है। अब आपके लिए इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, ई बुक की वेबसाइट है, नोट डाउन कर लीजिए, W W W dot Ravi books P D F dot com. यहाँ पे जाके हमारी हर सब्जेक्ट की बुक को बाय करके अपने एग्जाम की तैयारी को बहुत मजबूत बना सकते हो। साथ में मोबाइल एप्लीकेशन है रवि स्टडी ऐप, इसे भी अपने फ़ोन में आप इंस्टॉल कर लीजिए। ठीक है, रवि स्टडी ऐप को इंस्टॉल कर लीजिए। यहाँ पे आप हमारी current affairs की, ठीक है, और साथ में ही आपको बताना चाहता हूँ 3000 एम सी क्यू जो है 2024 के, इसकी वीडियो सीरीज़ भी मैंने बना दी है। ठीक है, ये कोर्स भी आप अवेल कर सकते हो। ठीक है, और साथ में ही daily current affairs की पीडीएफ यहाँ पे मिल जाती है, टेस्ट सीरीज़ आपको मिल जाता है, तो इसको आप इंस्टॉल कर लीजिए रवि स्टडी ऐप को। और ई बुक की वेबसाइट आपको बता चुका हूँ, W W W dot Ravi books P D F dot com है। टेलीग्राम है Ravi Study GK, इसे भी आप ज्वाइन कर लीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.